Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome to my channel. आशा करती हूँ आप अच्छी होंगी, स्वस्थ होंगी और मंगल में होंगे। आज हम इस वीडियो में जानेंगे भीष्म पंचक क्या होते हैं, जिन्हें भीष्म पंचक, विष्णु पंचक और पंचभीखू के नाम से जानते हैं। अंतिम पाँच दिन ये सब हम kartik mass adhyay 30 में जानेंगे। भीष्म पंचक को विष्णु पंचक के रूप में भी जाना जाता है। इस विधि का पालन पाँच दिनों तक किया जाता है, जो एकादशी व्रत के दिन भीष्म देव को याद करके शुरू होता है। पूर्णिमा के दिन संपूर्ण होता है। भीष्म पंचक का व्रत के दौरान अनाज खाने से बचना चाहिए। भीष्म पंचक, भीष्म ऐसी मान्यता है कि भीष्म पितामह जब मृत्यु शैया पर थे, तब देव उठनी एकादशी से कार्तिक पूर्णिमा तक उन्होंने पांडवों को ज्ञान दिया था। बोले लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। जय गणेश गिरिजा सुमन मंगल मूल सुजान, कहत अयोध्या दास तुम देव हमें वरदान। बोलो गणेश जी महाराज की जय। अपने अपने गुरु महाराज की जय। राजा पृथु पूछते हैं, हे नारद जी, भगवान का अत्यंत प्रिय भीष्म पंचक व्रत कैसे प्रसिद्ध हुआ? तब नारद जी कहने लगे, हे राजा पृथु, यह व्रत आदि काल से है, परंतु बीच में लुप्त हो गया था, फिर यह कैसे प्रसिद्ध हुआ? सो कथा हम तुमसे कहते हैं, सुनो। श्री कृष्ण जी ने भीष्म जी से इस व्रत के व्रत का वृतांत कहा। तब सर्वप्रथम भीष्म जी ने इस व्रत को किया। इसी कारण से तभी से यह व्रत भीष्म पंचक के नाम से प्रसिद्ध हुआ। हे राजन, भगवान श्री कृष्ण तथा पांडवों की ओर से दूत बनकर कौरवों को समझाने गए, जो सबसे पहले वह विदुर जी के पास पहुंचे। विदुर जी ने उनका अत्यंत आदर सत्कार किया। फिर श्री कृष्ण जी भीष्म जी के पास गए। वहां जाकर कुशल कुशलता पूछी और पूछने के बाद श्री कृष्ण जी ने अपने आने का संपूर्ण वृतांत भीष्म जी से कहा। तब भीष्म जी कहने लगे कि हे भगवान, त्रिलोकी नाथ होते हुए भी आप पांडवों की ओर से ही दूत बनकर क्यों आए हो? तब श्री कृष्ण जी ने हंसकर बोले, हे गंगापुत्र, यद्यपि यह अत्यंत गुप्त वार्तालाप वार्तालाप है, फिर भी मैं तुमसे कहता हूँ, उन्होंने एक ऐसा व्रत किया है जो मुझको अत्यंत प्रिय है, इसीलिए मैं उनके वशीभूत हूँ। अब मैं उसका वृत्तांत तुमसे कहता हूँ। पूर्व काल में उज्जैन नगरी में पांच ब्राह्मण कवि शुचि, दृढ़, दंत और हंस नाम वाले निवास करते थे। तीनों ही वेदों को जानने वाले रूपवान युवावस्था को प्राप्त गंधर्व विद्या में अति प्रवीण थे। वे अनेक देशों में घूमते फिरते तथा अपनी गान विद्या का प्रदर्शन करके खूब द्रव्य प्राप्त किया करते थे। एक समय वह मथुरापुरी में सुवीर नाम वाले राजा के पास आए। संगीत कला में निपुण होने के कारण उन्होंने राजसभा में जाने की इच्छा प्रकट की। वह चार दिन उपवास कर रहे थे और अत्यंत पवित्र श्री यमुना जी में स्नान करते थे। फिर उन्होंने किसी से राजा का संपूर्ण वृत्तांत सुना। उसने बताया कि राजा की कादम्बरी नाम वाली एक योग्य पत्नी है। वह संगीत विद्या में निपुण, राग तथा कंठ में अत्यंत प्रवीण, नाचने नाचने में दक्ष तथा रूप यौवन में आदित्य सुंदरी है। वह प्रतिदिन एकांत में राजा के सामने नृत्य करती है और गाती है। ऐसा सुनकर वे राजा के यहाँ पहुँच गए। राजा ने उन पाँचों को बुलाया। वहाँ पहुंचकर उन्होंने राजा को आशीर्वाद दिया और बैठ गए। कादम्बरी ने उनको संगीत विद्या में अति निपुण समझकर विशेष नृत्य किया। तब उसने चक्र में ताल दिया तो उन ब्राह्मणों ने उसको रोक दिया। उसने चक्र छोड़ यथा योग्य ताल दिया, मगर चक्र खंडित नहीं होने दिया। इस पर कादम्बरी का रूप और गुण देखकर वे पाँचों उस पर मोहित हो गए। कादम्बरी भी पाँचों को देखकर उन पर मोहित हो गई। उसने रात्रि को चोरी छिपे ब्राह्मणों के पास अपनी एक सखी के हाथ वह संदेश भेजा कि पाँचों में से एक एक प्रतिदिन नगरी से दूर उत्तरी कोण में यमुना तट के समीप जन शून्य लताओं से ढका हुआ अनंत नाम तीर्थ है। वहाँ पर मेरे पास आकर अपनी अपनी विद्या और गुण का प्रदर्शन करो। मैं भी वीणा और राग की अपनी कुशलता दिखाऊँगी। भगवान कहते हैं कि हे भीष्म जी, एक ब्रह्मचारी जो मेरा भक्त था, वह दुष्ट संगीत के भय से गाँव से अति दूर वहाँ रहता था। उन दोनों दिनों वह भीष्म पंचक का व्रत करता हुआ देवालय में पूजन करता था। कार्तिक शुक्ल एकादशी के दिन उन संगीतज्ञ ब्राह्मणों में से एक कवि नाम वाला ब्राह्मण वहाँ पर गया। कादम्बरी भी मुनि के उस स्थान पर पहुँच गई। वहाँ मुनि ने जिस पूजा, जिस प्रकार पूजा की, उस कवि नामक ब्राह्मण ने भी उसी प्रकार भगवान का पूजन किया। उसके बाद वीणा लेकर गान करने लगे। उस मुनि ने अपना मन जीता हुआ था, इस कारण उसने गान सुनकर भी क्रोध नहीं किया। सारी रात कादम्बरी और कवि गायन वे नृत्य करते रहे। मुनि को गोबर का आचमन करते देख कवि ने भी वैसा ही किया। प्रातःकाल होते ही कादम्बरी राजमहल में पहुँच गई। मुनि की संगीत से उनके समस्त पाप दूर हो गए।
इसी तरह पांच ब्राह्मण बारी बारी से नृत्य गान तथा भगवान का पूजन वापिस चले गए। उधर राजा ने मंदिर में कादम्बरी के जाने का समाचार सुनकर उसे जंगल महल में बंद कर दिया, जिससे वह मंदिर ना जा सके। kartik mass में हमारे सामने नृत्य गान करने के कारण वही कादम्बरी द्रौपदी हुई तथा हंस नाम वाला वह ब्राह्मण युधिष्ठिर हुआ। कवि अर्जुन, शुचि सहदेव, दंत नकुल तथा दृढ़ नाम वाला पराक्रमी भीष्म भीम हुआ। हे भीष्म जी, वस्तुत इस व्रत के प्रभाव से ही मैं पांडवों की वशीभूत हूँ। अब तुम्हारे द्वारा यह पंचक व्रत किए जाने से यह तुम्हारे नाम से ही विख्यात होगा, अर्थात भीष्म पंचक व्रत कहलाएगा। इस व्रत के अंत में ब्राह्मण और ब्राह्मणी को भोजन कराकर यथाशक्ति दान दक्षिणा देनी चाहिए। इसमें अन्न खाना वर्जित माना गया है। भीष्म पंचक व्रत 12 नवंबर से पूर्णिमासी तक होंगे। इस बार ये व्रत चार दिन के होंगे। आप ये कंफ्यूज ना हो कि भी भीष्म पंचक व्रत चार पढ़ रहे हैं। देखो, कभी-कभी तिथि के हिसाब से कभी-कभी चार व्रत भी पड़ते हैं और कभी-कभी छः व्रत भी पड़ते हैं, तो इसमें कंफ्यूज ना हो। इसमें चार व्रत करने पर ही आपके पूर्ण संपूर्ण कार्तिक स्नान का फल प्राप्त होगा। इसलिए अंतिम जो चार व्रत हैं इन्हें फलाहार से व्रत करिएगा, बहुत बहुत ज़्यादा फलदायी होते हैं। अंतिम पाँच दिन पंचभिखु व्रत में ये इस बार चार पड़ रहे हैं, इसलिए आप चारों दिन दीपदान करें। भगवान श्री कृष्ण को तुलसी की लकड़ी का दीपदान करें और ज़्यादा से ज़्यादा दीपदान करें। सुबह और शाम अपने पितरों के निमित्त दीपदान करें। एकादशी को तुलसी मैया, तुलसी मैया और शालिग्राम भगवान जी के आगे तीन सौ पैंसठ बत्ती जलाएं, उनकी एक सौ आठ परिक्रमा करें। अगर आप गंगा स्नान करने जाओ तो गंगा मैया के तट पर भी तीन सौ पैंसठ बत्ती जलाएं। अनंत चौदस को भोले शंकर जी के शिवलिंग के पास, जहाँ पर भगवान विष्णु भी होते हैं, वहाँ पर आप तीन सौ पैंसठ बत्ती जलाएं। इसी दिन कहते हैं हरि हर का मिलन होता है और भगवान विष्णु को बेलपत्र चढ़ता है और भोले शंकर जी को तुलसी चढ़ती है। ये पंच भिखु व्रत आप इतना सब नियम लेके करोगे। सुबह तारों की छाँव में उठना है और अच्छी सी पूजा पाठ करना है, दीपदान करना है, ये सब करोगे तो इतना इतना फल मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। कहते हैं kartik mass में जैसे पुण्य की तो सी लगी हुई है, जितना बटोरना चाहो बटोर सकते हो। लास्ट में ब्राह्मण ब्राह्मणी को भोजन कराएं, उन्हें यथाशक्ति कपड़े दें, दक्षिणा दें।
गाय को भोजन कराएं और अपने पितरों के निमित्त निकालें। वो तो हमें अनंत चौदस को ही निकल जाएगा भीष्म जी का तर्पण करते समय। और लास्ट में चिड़ी और चिड़ा की कथा भी सुननी है और यथाशक्ति चावल, खिचड़ी वगैरह दान करना है और कहानी सुननी है, तभी हमारा kartik mass का स्नान व्रत संपूर्ण माना जाएगा। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी के श्री चरणों में आप सबकी मंगल की कामना करती हूँ। शालिग्राम भगवान जी और तुलसी मैया आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें। देखो, कई कहते हैं कि जिनके यहाँ शालिग्राम भगवान जी नहीं है उनको बांके बिहारी को बिठा के शादी कर देते हैं, या कृष्ण भगवान को, लड्डू गोपाल को उनको उनके साथ शादी करते हैं, पर ऐसा नहीं है। उनकी शादी सिर्फ शालिग्राम भगवान जी से हुई थी और शालिग्राम भगवान जी से ही होनी चाहिए। अगर आपके घर पर शालिग्राम भगवान जी नहीं है और आप घर में शादी वादी करना चाहते हो तो आप शालिग्राम भगवान जी की फ़ोटो भी लगा सकते हो। आप सभी को देवउठनी एकादशी की ढेर सारी शुभकामनाएं। एकादशी कब है, कब से शुरू है, सुमुहूर्त क्या है पूजा का, पारण का समय क्या है, ये सब वीडियो मेरी चैनल पर आ चुकी है, आप देख सकते हैं। और मेरे चैनल पर देवउठनी एकादशी की कथा भी मैंने डाली है, प्लीज़ चेक करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, Meenu's Lifestyle को सब्सक्राइब करें। हरे कृष्णा, राधे राधे।